हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का RVeduTube में। तो फ्रेंड्स, आज मैं आप लोगों के लिए एक क्वेश्चन लेकर के आया हूँ। ये क्वेश्चन क्लास नाइन्थ की मैथ से है, चैप्टर वन नंबर सिस्टम से है। तो इस क्वेश्चन को हम इस वीडियो में देखेंगे। आप बस वीडियो को ध्यान से देखिए, अंत तक देखिए। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिए, दोस्तों को भी शेयर कीजिए। चैनल पर नए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए। चलिए देखते हैं क्या पूछा गया इसमें। Question, which irrational number is larger. ये एक irrational number है, ये भी irrational number है, तो हमें ये बताना है कि ये लार्जर है या फिर ये लार्जर है। ठीक है, तो चलिए देखते हैं यहाँ पर सॉल्यूशन। वी हैव, अब हमारे पास तो क्वेश्चन है क्यूब रूट ऑफ 64 और यहाँ पर हमारे पास है 4√128। ओके, ये हमारे पास क्वेश्चन। सबसे पहले हम ये देखेंगे कि जो 64 है उसका प्राइम फैक्टराइजेशन क्या होगा। सो 2 थ्री जा सिक्स, टू टू जा फोर, टू वन जा टू, टू सिक्स जा ट्वेल्व, टू एट जा सिक्सटीन, टू फोर जा एट, टू टू जा फोर, टू वन जा टू। तो 1 2 3 4 5 6, ये जो 64 है इसके प्लेस पे हम राइट कर सकते हैं 2 रेज टू the power 6। 64 को हम क्या राइट कर सकते हैं, 2 रेज टू the power 6। ये आपका रफ वर्क हो सकता है, आप चाहो तो इसे फेयर में राइट कर सकते हो, लेकिन मैं इसे अभी रफ वर्क कंसिडर करूंगा। ठीक है, तो जहां पर क्यूब रूट ऑफ 64 है वहां पे हम राइट कर सकते हैं cube root of 2 raise to the power 6। कितना? Cube root of 2 raise to the power 6। इसी प्रकार से हम 128 का करेंगे। टू सिक्स जा ट्वेल्व, टू फोर जा एट, टू थ्री जा सिक्स, टू टू जा फोर, टू वन जा टू, टू सिक्स जा ट्वेल्व, टू एट जा सिक्सटीन, टू फोर जा एट, टू टू जा फोर, टू वन जा टू। तो इस प्रकार से आप देखोगे 1 2 3 4 5 6 7, यानी कि 128 को हम राइट कर सकते हैं 2 रेज टू the power 7। कितना राइट कर सकते हैं? 2 रेज टू the power 7। अब यहां पर क्या होगा, और 4 root two raise to the power 7, इसके प्लेस पे हमने क्या रख दिया, 2 रेज टू the power 7। अब देखो आगे क्या हो सकता है, एक आइडेंटिटी होता है n root a raise to the power m, और इसको हम राइट कर सकते हैं a raise to the power m upon n. क्या राइट कर सकते हैं, a raise to the power m upon n. यहां पर ये वाला हमारा एन है और ये वाला हमारा एन है। ठीक है, तो इसको फर्दर कैसे राइट करेंगे वो देखिए आप।
यानी कि ये वाला इस फॉर्म में है, तो इसको अब हम राइट करेंगे two raise to the power six over three. कितना राइट करेंगे? Two raise to the power six over three. इसी प्रकार से हम इधर वाले को राइट करेंगे two raise to the power seven over four. देखो यहाँ पर ये कट सकता है, थ्री वन जा थ्री, थ्री टू जा सिक्स, ऐसे थ्री वन जा थ्री, थ्री टू जा सिक्स। तो ये कितना आ जाएगा? ये आ जाएगा टू अपान वन। कितना आ जाएगा? ये आ जाएगा टू अपान वन। वन मैं इसलिए ले रहा हूं क्योंकि मुझे अभी इन दोनों को सॉल्व करना है आगे, ठीक है। अब देखो इतने से हम आंसर नहीं कर सकते क्योंकि ये पावर फ्रैक्शन में है। एक बार हमें ये पता चल जाए कि ये पावर ज्यादा है या ये पावर ज्यादा है तो हम आराम से आंसर कर पाएंगे। तो उसके लिए हमें लेना होगा पावर्स का एलसीएम, ठीक है। पहला पावर है हमारे पास टू ओवर वन और दूसरा पावर है हमारे पास सेवन ओवर फोर। तो यहाँ फोर है, यहाँ अगर हम फोर मल्टीप्लाई कर दें नीचे ऊपर तो कितना आ जाएगा? टू फोर या एट अपान फोर या फिर सेवन अपान फोर। अब देखो डिनोमिनेटर सेम सेम है, जिसका न्यूमरेटर बड़ा होगा वो नंबर बड़ा होगा। इसका मतलब देखो एट अपान फोर बड़ा होगा, क्लियर। तो आपको एक बार ये पता चल गया कि कौन सा पावर बड़ा है, ये वाला पावर बड़ा है, two raise to the power two upon one क्या है, बड़ा है। यानी हम अगर सीधे शब्दों में बोलें तो हम ये कह सकते हैं कि two raise to the power two upon one is greater than two raise to the power seven upon four. लेकिन ध्यान रखना दोस्तों, ये तो हमें पता चल गया कि ये बड़ा है ये छोटा है, आप यहीं पर आंसर मत छोड़ देना, हमें इसमें से बताना है कि ये बड़ा है या ये बड़ा है। तो ध्यान से देखना, ये किसका है, ये इसका है, और ये किसका है, ये इसका है। तो ये बड़ा होगा, ये छोटा होगा। तो ये हम इसकी प्लेस पर लिख लेंगे, दस cube root of sixty four is greater than four root one twenty eight, ठीक है। तो ये बड़ा हो गया हमारा और ये इस क्वेश्चन का आंसर हो गया। यानी कि अगर ऐसा कोई भी irrational number आपसे पूछता है कि कौन बड़ा होगा कौन छोटा, तो सबसे पहले आपको ये पता होना चाहिए कि भाई किसका पावर बड़ा हो रहा है। जैसे यहाँ पर भी टू है, यहाँ पर भी टू है, तो बेस तो सेम सेम है, बेस से हमें कोई दिक्कत नहीं है, बेस सेम सेम हो गया। अब जिसका पावर बड़ा होगा वही नंबर बड़ा होगा। जैसे टू के पावर टू है और ये टू के पावर जब आप डिवीजन करोगे तो ये सेवन है और ये फोर है, फोर टू जा एट होता है, जबकि ये वन टू से कम ही जाएगा, टू से कम ही जाएगा, तो ऑब्वियसली ये छोटा होगा और ये बड़ा होगा, ठीक है। तो उम्मीद करता हूं अब आपको समझ में आ गया होगा कौन सा irrational number बड़ा है और कौन सा irrational number छोटा। Cube root of sixty four is greater than four root one twenty eight, यही हमारा आंसर होगा। आप चाहो तो इसे राइट डाउन कर लो या फिर वीडियो को पॉज करके स्क्रीनशॉट ले लो।
तो दोस्तों कमेंट बॉक्स में बताएं कि वीडियो आपको कैसा लगा। वीडियो अगर जरा भी पसंद आया है तो वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों को भी शेयर करें। अगर इस चैनल पे आप नए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब करें। हम मिलेंगे अगले वीडियो में अगले क्वेश्चन के साथ, तब तक के लिए थैंक यू क्लास।